नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल Jeevan JINE KI KLA में। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में जानते हैं नीम एक औषधि है, इसके किन किन बीमारियों में इस्तेमाल से आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं, क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं और क्या-क्या नुकसान हैं। ये हमारे घर के आसपास इजीली मिल जाती है, इसीलिए इसके बारे में जानते हैं कि कौन-कौन सी बीमारी में कैसे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे बचे रह सकते हैं बहुत सी बीमारियों से। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि ये एक डिटेल वीडियो है, बड़ी वीडियो है, लेकिन इसमें अगर आप अंत तक बने रहते हैं तो आपको एक अच्छी जानकारी मिलने वाली है। नीम के संबंध में आप सब कुछ जान जाएंगे कि कैसे किस बीमारी में किस मात्रा में और किस तरीके से इस्तेमाल करना है। सदियों पहले से आयुर्वेद में नीम को एक औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। आज भी आप गांव देहात में जाएंगे तो पाएंगे कि लोग अपनी बहुत सी बीमारियों को नीम के द्वारा ही ठीक कर लेते हैं। और ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आजकल दवाओं से इतना नुकसान होने लगा है, जितना फ़ायदा नहीं होता है उससे ज़्यादा कई बार साइड इफ़ेक्ट झेलना पड़ता है। तो इसलिए ज़रूरी है कि इन आयुर्वेदिक चीज़ों का सहारा लिया जाए और स्वस्थ रहा जाए। नीम का हर एक भाग, चाहे नीम की जड़ हो, नीम के पेड़ की छाल हो, पत्तियां हो, फूल हो और नीम के बीज हो या गुठली हो, सब इसके फ़ायदेमंद हैं, सबके अलग-अलग फ़ायदे हैं। तो सबसे वाकिफ होंगे आज इस वीडियो में और जानेंगे कौन सी बीमारी में किसका कैसे इस्तेमाल करना है। नीम में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाया जाता है जिससे यह बीमारियों से लड़ने में मदद करती है। इसके अलावा नीम इन्फेक्शन, त्वचा संबंधी बीमारियां, मलेरिया, एक्जिमा जैसी कई बीमारियों के इलाज में भी काफ़ी उपयोगी है। नीम हर तरह से शरीर के रोगों को दूर करने में लाभकारी है और इसका फ़ायदा जानना इसीलिए बहुत ज़रूरी है। तो आइए वन बाय वन जानते चलते हैं कि कौन सी बीमारी में कैसे इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले बाल को ले लेते हैं। हमारे बालों की समस्या बहुत लोगों को होती है तो उसके लिए ये बहुत अच्छी औषधि है। नीम में एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल गुण मौजूद होते हैं जिसका उपयोग शैम्पू और स्कैल्प क्लीनर के रूप में किया जाता है। यह त्वचा को हाइड्रेटेड करके रूसी को खत्म करने में मदद करती है जिससे बाल अधिक मजबूत हो जाते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण और हेयर फॉलिक को स्वस्थ रखता है हमारे, जिससे कि बाल टूटने की समस्या नहीं होती है। प्राचीन काल से ही इसीलिए नीम का उपयोग बालों को बढ़ाने और पुरुषों में गंजेपन की समस्या को दूर करने के लिए किया जाता रहा है। बस इसके इस्तेमाल का तरीका जानना बहुत जरूरी है। तो आइए जानते हैं कैसे इस्तेमाल करेंगे बालों के लिए। मुट्ठी भर नीम की पत्तियों को एक लीटर पानी में तब तक आप उबालिए जब तक कि पत्तियों का रंग उतर करके पानी का रंग हरा नहीं हो जाता है, तब तक आपको उबालना होगा। इसके बाद जब पानी अच्छे से ठंडा हो जाए तब आपको अपने बालों को इस पानी से धोकर साफ करना है। दो चम्मच नीम पाउडर का पानी के साथ पेस्ट तैयार कर लेना है आपको और इस पेस्ट को सिर की त्वचा और बालों पर लगाना है। लगाने के बाद ऐसे ही छोड़ देना है। तीस मिनट बाद अपने सिर को धो लेना है। धोते समय आप शैम्पू भी यूज कर सकते हैं। यह तरीका आपके बालों को पहले की तरह सॉफ्ट और सिल्की बनाने में मदद करेगा। इसका उपयोग सप्ताह में दो या तीन बार करने से रूसी पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। रूसी की समस्या नहीं रहती है तो बाल झड़ते नहीं हैं और साथ ही साथ किसी प्रकार का इन्फेक्शन भी बालों में या सर में नहीं होता है, किसी प्रकार की जू भी बाल में नहीं बचती हैं। तो इसलिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। नीम के पानी से बाल धो सकते हैं सप्ताह में दो दिन। अब बात करते हैं युवा अवस्था में सबसे ज़्यादा एक समस्या होती है आमतौर पर कील मुहासों की। जी हाँ, या फिर बड़ों को भी और छोटों को भी समस्या होती है स्किन पर एलर्जी की, तो इसके लिए ये कमाल की औषधि है। कील मुहासों के अलावा नीम त्वचा संबंधी जितनी भी गंभीर बीमारियां हैं सबके इलाज में काफ़ी उपयोगी है। नीम का पेस्ट लगाने से त्वचा से चिपचिपाहट और हानिकारक बैक्टीरिया समाप्त हो जाते हैं और त्वचा रोग से मुक्ति मिलती है। नीम में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण त्वचा के दाग धब्बों को दूर करता है, जिससे त्वचा साफ दिखती है। नीम के तेल में फैटी एसिड की मात्रा अच्छी पाई जाती है। इसके अलावा इसमें विटामिन ई होता है जो बढ़ती उम्र के असर को कम करता है और चेहरे को हमारे तरोताज़ा बनाए रखने में मदद करता है। तो अब सवाल ये आता है कि इसका उपयोग कैसे करें, इस्तेमाल कैसे करें हम स्किन के लिए। तो स्किन की किसी भी तरह की प्रॉब्लम के लिए आप नीम की ताज़ा पत्तियां लेकर के आइए, पीस करके पेस्ट की तरह से इनको बना लीजिए। इस पेस्ट को त्वचा के ऊपरी हिस्से पर आपको लगाना है जहां आपको समस्या है। इसे आप पूरे चेहरे पर भी लगा सकते हैं। कुछ देर बाद पेस्ट अपने आप सूख जाएगा स्किन पर लगा करके छोड़ेंगे तो। इसके बाद आपको अपने चेहरे को ठंडे पानी से अच्छे से धो लेना है। इसका उपयोग दिन में आप एक बार कीजिए, जब तक आपकी समस्या दूर नहीं हो जाती है। आपके स्किन की सभी तरह की समस्या को ये दूर कर देगा और इजीली आपको आपके घर के आसपास मिल जाएगा। अब बात करते हैं, एक समस्या है कब्जियत की। तो कब्जियत को दूर करने के लिए इसका कैसे उपयोग करना है और कब्जियत को दूर करने के लिए क्यों ये उपयोगी औषधि है। नीम का सेवन करने से गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जलन और सूजन की समस्या जो उत्पन्न हुई रहती है वो दूर हो जाती है और अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो सूजन की समस्या नहीं होती है और जलन की समस्या नहीं होती है, जो कि आपको अल्सर और कब्ज, मरोड़, सूजन जैसी आंत की बीमारियों से दूर रखने में मदद करती है। इसके अलावा ये पेट के अच्छे बैक्टीरिया को ख़त्म करने वाले संक्रमण से पेट की रक्षा करती है, तो इसलिए ये कमाल की औषधि है। कैसे इस्तेमाल करें आइए अब ये जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट यही है। खाली पेट नीम के ताज़े पत्ते चबाकर या तो खा लें या फिर उसका रस निकाल करके उसका सेवन करें दिन में दो बार। एक से दो सप्ताह के लिए नीम की चाय पिएं या फिर इससे पेट के कीड़ों से आपको छुटकारा मिल जाएगा और ब्लड भी आपका साफ हो जाएगा, तो इससे आपको लाभ मिलने लगेगा, आपके कब्जियत की शिकायत दूर हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं कि कैंसर से ये कैसे हमें बचाता है। रिसर्च में पाया गया है कि नीम में अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो शरीर में कैंसर उत्पन्न होने के खतरे को कम करता है। नीम में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल के हानिकारक प्रभाव को रोकता है।
जिससे कैंसर से शरीर का बचाव होता है। रिसर्च में ये भी पाया गया है कि नीम कैंसर से बचाव के अलावा हमारे हृदय के खतरे को भी कम करता है। यह कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को साफ करता है और बीमारियों के हमले से हमें बचाता है। इसलिए नीम कमाल की औषधि है कैंसर जैसी बीमारी को दूर करने के लिए। पर इस्तेमाल का तरीका जान लीजिए क्या होता है। नीम के बीज लीजिए, पत्ते लीजिए, फूल लीजिए और फल लीजिए, इन सभी का आप सेवन कर सकते हैं। पर कैंसर के खतरे को कम करने के लिए नीम का उपयोग करने से पहले आपको डॉक्टर से परामर्श भी ले लेना चाहिए, क्योंकि ये एक गंभीर समस्या है कैंसर। इसलिए अगर आप परामर्श के साथ करें तो बेहतर है। आप वैसे चाहें तो नीम की एक कोमल पत्ती हर रोज भी खा सकते हैं, आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं कि किसी को अगर फंगल इन्फेक्शन है तो उसको दूर कैसे करेंगे नीम के सहारे। नीम के एंटीफंगल प्रभाव के कारण स्किन पर इन्फेक्शन नहीं होता है और इसके सेवन से इम्यून सिस्टम भी हमारा मजबूत होता है। बस उपयोग का तरीका आना चाहिए। कैसे उपयोग करेंगे? शरीर में इन्फेक्शन होने पर नीम का पेस्ट या फिर नीम का तेल पूरे शरीर में लगाइए, इससे संक्रमण की समस्या दूर हो जाती है। इसके अलावा पैरों के दाद के इलाज में भी नीम काफ़ी उपयोगी होता है, नीम का तेल काफ़ी उपयोगी होता है। हम नीम का तेल बनाना भी इस वीडियो में बताएंगे, आप बने रहिए हमारे साथ, फिर आपको बताते हैं कि नीम का तेल कैसे बनाना होता है। पहले कुछ बीमारियों के उपयोग के बारे में जान लेते हैं कि कैसे उपयोग करेंगे। अब बात करते हैं डायबिटीज़ की। ये भी एक गहरी समस्या है, तेज़ी से बढ़ती हुई बीमारी है, लगभग सभी घर में कोई ना कोई प्रभावित हो रहे हैं। तो जानते हैं इसको कैसे ये दूर करती है और इसमें कैसे इस्तेमाल करें नीम की पत्तियों का या फिर नीम का। यह पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हो पाया है कि डायबिटीज़ के इलाज में नीम कितना उपयोगी है, लेकिन ये तय है कि नीम का सेवन करने से शरीर में इंसुलिन का स्तर बढ़ता है। नीम में कुछ ऐसे रसायन मौजूद होते हैं जो इंसुलिन को सक्रिय करते हैं, जिससे शरीर में इंसुलिन का लेवल बढ़ जाता है और डायबिटीज़ की समस्या उत्पन्न नहीं होती है। अगर आप एक नीम के पत्ते का हर रोज़ सुबह सेवन करते हैं तो डायबिटीज़ होने के चांसेज आपके कम हो जाते हैं। इसके अलावा डायबिटीज़ से पीड़ित मरीजों को इंसुलिन थेरेपी देने में भी नीम का इस्तेमाल किया जाता है। तो इससे पता चलता है कि नीम के उपयोग से डायबिटीज को कंट्रोल कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। जिन लोगों को मधुमेह होने का खतरा होता है वो प्रतिदिन चार या पाँच नर्म पत्तियां तोड़ करके खाली पेट सुबह चबा करके खाएं। इससे मधुमेह होने का चांस बहुत कम हो जाता है। और ये उनको ज़रूर करना चाहिए जिनके घर में, फैमिली में, यानी कि माता या पिता किसी को पहले से ही डायबिटीज़ है तो उनको ज़रूर ये प्रयोग करना चाहिए, उनको ये समस्या नहीं होगी। अब बात करते हैं मलेरिया बुखार को दूर करने के लिए कैसे फ़ायदेमंद है ये। नीम मच्छरों से उत्पन्न होने वाली बीमारियों को दूर करने में काफ़ी मददगार होती है। नीम के धुएं से मच्छर आसानी से भाग जाते हैं, जिससे वेक्टर जनित मलेरिया का खतरा कम हो जाता है। इसके अलावा ये मच्छरों से उत्पन्न होने वाले गंभीर बीमारियों से भी शरीर की रक्षा करता है। कैसे उपयोग करेंगे? आप नीम की पत्तियों को आग जला करके उसमें डाल दीजिए और उससे धुएं को निकलने दीजिए। इस धुएं को मच्छर वाली जगह पर आ, आप कर दीजिए, मच्छर आसानी से भाग जाते हैं। यह नुस्खा बहुत ही कारगर होता है, जो सदियों से उपयोग भी किया जाता रहा है। इससे मच्छर होंगे नहीं, पनपेंगे नहीं आपके आसपास, तो मलेरिया की समस्या नहीं होगी। अब बात करते हैं नीम अर्थराइटिस में कैसे लाभकारी है। जैसा कि हम पहले ही आपको बताए इस वीडियो में कि नीम की पत्तियों में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण मौजूद होता है, जो कि अर्थराइटिस के इलाज में काफ़ी उपयोगी होता है। तो कैसे उपयोग करें नीम का? इसमें नीम का पेस्ट या फिर नीम का तेल तैयार कीजिए और पैरों के जोड़ों में उससे मालिश कीजिए, मांसपेशियों में मालिश कीजिए। अर्थराइटिस का दर्द इससे कम होता है और काफ़ी राहत मिलती है। नीम के फायदे प्रजनन दर को कम करने में भी सहायक होते हैं। जी हाँ, कई जगह पर नीम का उपयोग जन्म दर को नियंत्रित करने में किया जाता है, यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आप गर्भधारण न करें तो नीम आपके लिए फ़ायदेमंद होगा उस स्थिति में। स्वास्थ्य पर बिना कोई हानिकारक प्रभाव डाले आजकल जो महिलाएं दवाएं लेती हैं, पिल्स लेती हैं, उनसे उनकी बॉडी पर बहुत इफेक्ट पड़ता है, पर यह नेचुरल तरीका है, इससे कोई हानि नहीं होती है। स्वास्थ्य पर बिना कोई हानिकारक प्रभाव डाले ये महिलाओं में गर्भधारण को रोकता है, इसीलिए ये अच्छी औषधि है। अगर आप माँ नहीं बनना चाहते हैं तो नीम की पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके कुछ नुकसान भी होते हैं और नीम का तेल बनाना, ये दो चीज़ें समझना है हमें। सबसे पहले आइए अब समझ लेते हैं कि हम सभी कैसे तैयार करेंगे नीम का तेल। नीम का तेल बनाने के लिए आपको नीम की पत्तियां लानी है या फिर आप नीम के छाल लेकर के आइए, बीज लेकर के आइए, लेकिन अच्छी बात है कि ये तीनों लेकर के आइए और सरसों का तेल उबलने के लिए रख दीजिए और उसमें आप इन तीनों चीज़ों को डाल दीजिए, यानी कि नीम की पत्तियों को डाल दीजिए, नीम के बीज को डाल दीजिए और नीम के छाल को डाल दीजिए। इसको अच्छे से पकने दीजिए। आप तब तक उबालिए लगभग 10 से 15 मिनट तक, 10 मिनट तक अच्छे से उबालिए। जब ये काली हो जाएंगी पत्तियां उसमें, तब आपको तेल को छान लेना है, ऑयल को छान करके पैक करके रख लेना है। ये तेल आपकी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। कहीं भी अगर इन्फेक्शन का खतरा लग रहा हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, नेचुरली फ़ायदा करेगा। किसी प्रकार का फंगल इन्फेक्शन वगैरह आपकी स्किन पर यह कभी होने नहीं देगा। इसका इस्तेमाल आप सभी कर सकते हैं। अब इसके कुछ नुकसान के बारे में समझ लेते हैं कि इसके नुकसान क्या हो सकते हैं। वैसे तो नीम कई सारे फायदों से युक्त है, आपने देखा, लेकिन हर औषधि की तरह इसके कुछ दुष्प्रभाव होते हैं, क्योंकि इसके इस्तेमाल का तरीका समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए हम बीमारियों के साथ इसके उपयोग को भी बताते गए। तो नीम को छोटे बच्चों की पहुंच से थोड़ा दूर रखिए, क्योंकि नीम के सेवन से छोटे बच्चों में किडनी और लीवर की समस्या हो सकती है। चूँकि नीम का प्रयोग दर्द निवारक के रूप में किया जाता है, इसीलिए नीम का सेवन सही मात्रा और सही तरीके से करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको थकान और सुस्ती हो सकती है। तो ध्यान रखें, आपको सही तरीके से जो हमने उपयोग का तरीका बताया जिस बीमारी के लिए, वैसे ही करें और इसकी 4 से 5 पत्तियों को सेवन कीजिए। इससे ज़्यादा का सेवन कभी मत कीजिए, कम कम कीजिए, इससे कम कीजिएगा, 1 से 2 कीजिएगा, वो अच्छा है। डायबिटीज़ के मरीजों को, ब्लड शुगर नियंत्रित करने के लिए नीम के तेल के सेवन की सलाह है, लेकिन अधिक मात्रा में इस तेल का सेवन करने से मरीज को शरीर में सुन्नता का भी अनुभव हो सकता है और वह कोमा में जा सकता है, तो इसलिए अवॉइड कीजिए तो बेहतर है। उसकी जगह पर आप जामुन का सेवन कर लीजिए, उसकी जगह पर आप करेले के जूस का सेवन कर लीजिए। कई बार नीम का अधिक सेवन करने से पेट में जलन भी हो सकती है, तो अधिक सेवन कभी ना करें, इसका ध्यान रखें। मात्रा आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। नीम में एंटीऑक्सीडेंट गुण पाया जाता है। अधिक मात्रा में नीम का सेवन करने से किडनी और लीवर सहित शरीर के अन्य अंग प्रभावित हो सकते हैं, तो इसीलिए कभी भी इसका अधिक मात्रा में उपयोग नहीं करना चाहिए। लेकिन इसका उपयोग आप कर सकते हैं अलग-अलग बीमारियों में, जैसे कि अजीर्ण, सुन्नपन, अफीम का अगर कोई सेवन करता है और छुड़ाना है आपको, या अरुचि में, हार्निया में, आंख दर्द कर रही हो तब, आंखों में जलन हो रही हो, आंखों में सूजन हो गई हो, या आग से जल जाने पर नीम का मरहम तैयार कर सकते हैं आप और उसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इन सभी बीमारियों के बारे में भी बताएं कि कैसे नीम का उपयोग करना है, तो आप सभी ज़रूर कमेंट्स करके पूछें, हम आगे आपके लिए वीडियो बना देंगे, क्योंकि ये हम आपको बता रहे हैं बहुत सी बीमारियों को दूर करती है। कुछ मुख्य बीमारियों के बारे में हमने आपको बता दिया कि कैसे इसका उपयोग करना है। अलग-अलग अगर आपकी समस्या है तो आप ज़रूर लिखें कमेंट्स के माध्यम से, हम आपको बताएंगे कि कैसे इसका इस्तेमाल करना है, आपके लिए लाभकारी औषधि के रूप में कार्य करेगी। आज की इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी आप सभी के लिए। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, आगे की वीडियो में और इसके गुणों से वाकिफ होंगे और जानेंगे कि नीम का उपयोग और कौन-कौन सी बीमारी में कैसे-कैसे कर सकते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। जाते-जाते आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक से बहुत से लोगों को लाभ मिल सकता है और आपका कुछ बस कीमती समय लगता है। सो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि हम नई वीडियो जब भी आपके लिए लेकर के आएँ आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार।